मेरा नाम रानू है और आज जिस घटना के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ, ये घटना मेरे दोस्त के साथ हुई थी। मेरा दोस्त जिसका नाम प्रतीक है, वो बचपन से ही बहुत ही ज़्यादा होशियार रहा है। कभी-कभी लोगों के अंदर कुछ ऐसी शक्तियाँ होती है जिसके बारे में हम कभी कल्पना भी नहीं कर सकते। प्रतीक भी कुछ वैसा ही था। वो बहुत ही ज़्यादा होशियार था। उसकी कैलकुलेशन बहुत ही ज़्यादा सही होती थी। वो कभी-कभी फ्यूचर का पता लगा लेता था अगर वो प्रॉपर कैलकुलेशन करे तो, और अक्सर उसकी बातें सही ही निकलती थी। बचपन में तो हमारा बचपन बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन गुजरा था क्योंकि प्रतीक बहुत ही ज़्यादा होशियार था और सब उसके आसपास ही घूमते रहते थे। पर एक बात भी थी, एक चीज़ में वो अगर बहुत ही ज़्यादा होशियार है तो दूसरी चीज़ में वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर होता था। वो नॉर्मल सी चीज़ भी नहीं समझ पाता था। ये बात मैं भी नहीं समझ पाती थी कि आखिर ऐसा कैसे है। प्रतीक और मेरे मम्मी पापा बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स थे। हम दोनों के ही पापा बिज़नेस पार्टनर थे और वो एलए जाकर एक नया बिज़नेस खोलना चाहते थे। इसी वजह से जैसे ही हमारा स्कूल कंप्लीट हो गया था, वो हमें आगे की पढ़ाई के लिए एलए ले गए थे और वहीं पर हमारी फैमिली साथ में ही काम करती थी। पर एलए जाने के बाद मैंने दूसरा कोर्स ले लिया और प्रतीक ने दूसरा कोर्स ले लिया। इस वजह से हम साथ यूनिवर्सिटीज़ नहीं जा पाते थे। हमने अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लिया था। इस वजह से हमारा मिलना जुलना थोड़ा कम हो गया था। पर इसी बीच प्रतीक के साथ एक बहुत ही ज़्यादा बुरी घटना घटी थी। उसके मम्मी पापा का मर्डर हो गया था। ये जानने के बाद मैं बहुत ही ज़्यादा घबरा गई थी और जैसे ही मैं उससे मिलने के लिए गई तब उसने मुझे बताया कि उसके कॉलेज में एक लड़का है जिसका नाम माइकल है और वो प्रतीक को बहुत ही ज़्यादा बुली करता था। प्रतीक चाह कर भी कुछ भी नहीं कर पाता था। माइकल और उसके दोस्त प्रतीक को रोज़ ही बहुत ज़्यादा परेशान किया करते थे। ऐसा करने से वो अपनी पढ़ाई पर भी कंसंट्रेट नहीं कर पाता था और अक्सर वो घर रोते हुए जाता था। अक्सर ही माइकल और उसके दोस्त प्रतीक को बहुत ही ज़्यादा पीटते थे और उसे बहुत बुरी बुरी चीज़ें कहते थे, जिसकी वजह से अब प्रतीक डिप्रेशन में जाने लगा था और वो समझ गया था कि इतना स्ट्रेस वो नहीं झेल पाएगा और आगे जाकर शायद अब वो सुसाइड ही कर लेगा। और उसने इस बात का प्रॉपर कैलकुलेशन कर लिया था और उसके कैलकुलेशन कभी गलत नहीं होते थे। वो अब बस गिव अप ही करना चाहता था। जब एक दिन ऐसे ही कॉलेज से रोते हुए जब वो घर वापस आया और उसके मम्मी पापा ने उसे इस हालत में देखा, तब प्रतीक के पापा को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आया था और वो किसी को फ़ोन लगाकर बहुत ही ज़्यादा सुना रहे थे और किसी बहुत ज़्यादा डांट रहे थे।
पर प्रतीक ज़्यादा देर तक अपने घर में मौजूद नहीं था। वो अपने मम्मी पापा को बताने के बाद अपने अंकल के घर चला गया था और जैसे ही वो अपने अंकल के घर से वापस आया, उसने देखा कि उसके मम्मी पापा अपने रूम में हैं और अब वो ज़िंदा नहीं है। पर उस वक्त प्रतीक ये बात जानता था कि उसके दोस्त माइकल के पापा ने ही उसके मम्मी पापा की जान ली है, क्योंकि एक दिन पहले ही माइकल के पापा ने प्रतीक के मम्मी पापा को धमकी दी थी कि वो उन्हें जान से मार देंगे। मर्डर की ही रात प्रतीक चीख चीख कर बोलता रहा कि इस आदमी ने ही मेरे मम्मी पापा को मारा है, पर उसकी बात पर किसी ने भी यकीन नहीं किया, क्योंकि जो मर्डर हुआ था वो इतना ज़्यादा परफेक्ट था कि वहाँ पर एक भी सबूत या किसी भी चीज़ का कोई निशान नहीं था। कहा जा सकता है कि वो एक परफेक्ट मर्डर था। अब प्रतीक के मम्मी पापा इस दुनिया में नहीं थे और अब वो पूरी तरह से टूट गया था। उसका बस अब एक ही मकसद था कि वो कैसे भी करके अपने मम्मी पापा के कातिलों का सच सामने लाना चाहता था। वो जानता था कि माइकल के ही पापा ने उसके मम्मी पापा को मारा है। वो बस चाहता था कि उस इंसान को उस चीज़ की सज़ा मिले। अब बस वही उसका एक मकसद हो गया था। पर उसका यूनिवर्सिटी जाना और इस तरह से माइकल के थ्रू टॉर्चर होना, ये सब बहुत ही मुश्किल था उसके लिए। उस वक्त में वो बस सिर्फ यही चाहता था कि उसकी ये सफरिंग्स बस किसी भी तरह से एंड हो जाए। पर अगर वो ऐसा करता तो अपने मम्मी पापा के कातिलों को वो सामने नहीं ला पाता। एक दिन ऐसे ही जब वो कॉलेज गया हुआ था तो माइकल और उसके दोस्त उसे वापस से टॉर्चर करने लगे और उसे बुली करने लगे। उस दिन हद बहुत ही ज़्यादा आगे बढ़ गई थी और माइकल ये सब बिल्कुल भी सहन नहीं कर पा रहा था। वो आधे ही दिन में रोते हुए वापस घर आ गया था। अब बस वो प्रॉपर कैलकुलेशन करना चाहता था कि कैसे वो अपने मम्मी पापा के कातिलों को सामने ला सके और माइकल को भी उसके किए की सज़ा दिलवा सके। उसने सोच लिया कि सच बाहर लाने के लिए उसे माइकल को ही शायद पकड़कर उसी से ही सच उगलवाना पड़ेगा कि आखिर उसके पापा ने ऐसा क्या किया और उस रात आखिर क्या हुआ था, उसके मम्मी पापा अचानक कैसे मर गए। अगर एक बार माइकल बोलने लगेगा तो शायद प्रतीक को कुछ पता चल पाता। ऐसा सोचकर उसने गुस्से में अपने घर से एक बेसबॉल बैट उठा ली और वो उस बैट को लेकर माइकल के घर चला गया। जैसे ही वो उसके घर के बाहर पहुंचा, उसने देखा कि घर के अंदर पार्टी चल रही है। वो तुरंत ही बैट लेकर घर के अंदर घुस गया और माइकल के पापा को धमकी देने लगा कि वो चुपचाप अपना सच सबके सामने कबूल कर ले। तब माइकल के पापा ने पार्टी को शांत किया और आधे लोगों को घर से बाहर भेज दिया। अब उस घर में करीब 10 लोग रह गए थे, माइकल के मम्मी पापा, माइकल और उसके कुछ दोस्त। प्रतीक बस माइकल को उस बेसबॉल बैट से मारकर अपना गुस्सा निकालना चाहता था और उसने एक नाकामयाब कोशिश भी की, जिसकी वजह से वहाँ मौजूद सभी लोग प्रतीक को बहुत ही ज़्यादा बुरी तरह से पीटने लगे। वो ज़मीन पर लेटा हुआ था और दर्द से तिलमिला रहा था। उसके पास इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि वो वहाँ से उठ सके। उसकी हालत अब बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। उसके माइंड में अब सब कुछ नेगेटिव ही चल रहा था कि उसके मम्मी पापा इस दुनिया में नहीं रहे और उसके कातिलों को भी वो सज़ा नहीं दिलवा पा रहा है। कॉलेज में भी उसका परफॉर्मेंस उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है कि तभी अचानक से माइकल के पापा प्रतीक के पास आने लगते हैं। वो अपना पैर प्रतीक के गर्दन पर रख देते हैं और उसे गर्दन को धीरे धीरे दबाने लगते हैं अपने पैरों से। प्रतीक दर्द में चिल्ला रहा होता है कि तभी माइकल के पापा प्रतीक से कुछ ऐसी बातें करते हैं जिसे सुनकर उसके होश उड़ जाते हैं। वो कहते हैं कि तुम्हें भी मैं एक सेकंड में तुम्हारे ही माँ बाप की तरह मार सकता हूँ और किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। जानना चाहते हो ना तुम उस रात क्या हुआ था? तो सुनो, उस रात तुम्हारे ही पापा ने मुझे कॉल कर कर बहुत ही ज़्यादा गालियाँ दी थी, जिसकी वजह से आज उनकी ये हालत हुई है। उस रात को मैं इन्हीं 10 लोगों के साथ तुम्हारे घर में तुम सबको मारने के लिए आया था, पर तुम तो बदकिस्मती से मुझे उस घर में मिले नहीं, इसलिए तुम्हारे माँ बाप को ही मुझे मारना पड़ा। तुम्हारे माँ बाप को मैंने ऐसे ही नीचे लिटाकर पैर से गर्दन तोड़कर मारा था। ये सब सुनते हुए प्रतीक नीचे ही लेटा हुआ था और बहुत बुरी तरह से रो रहा था। तुम्हारे माँ बाप वहाँ तड़पते रहे और कुछ भी नहीं कर पाए। ये सब सुनकर प्रतीक रो रहा था और वो ये जानता था कि अब उसे सच्चाई पता चल गई है, पर शायद वो चाह कर भी इस सच्चाई को जानने के बाद भी कुछ भी नहीं कर पाएगा, उन कातिलों को सज़ा शायद नहीं दिला पाएगा। इसके बाद प्रतीक आगे क्या करता है, कैसे अपने माँ बाप के कातिलों को वो सज़ा दिलवाता है, ये जानने के लिए देखिए इस स्टोरी का दूसरा पार्ट।